स्टेंडर एट सब्जेक्ट मैथेमेटिक्स चाप्टर फोर अलिक्तिटूड्स एंड मीडियन्स ओपर ट्रैंगल प्राक्टिस सेट 4.1 आपने अभी तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चानल को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए शेयर कीजिए प्राक्टिस सेट 4.1 प्राक्टिस सेट 4.1 के प्रिवेईज वीडियो में हमने क्वेशन नमबर 1, 2 and 4th सब्सक्राइब कीए अभी रिमेनिंग क्वेशन स्ब्सक्राइब करेंगे सो क्वेशन स्टार्ट करने से पहले ओट इसे मिडियन्स मींस होट ओ देखते सें ट्रेंगल इन ट्रेंगल A, B, C, इन ट्रेंगल A, B, C D is a midpoint of say BC, D is a midpoint of side BC so vertex A, द्रेंगल क्या किया है? seg AD ड्राओ किया है, okay seg AD ड्राओ किया है, वो क्या है? ट्रेंगल की median है median है, so median means what? the segment joining the vertex and midpoint of opposite side यह vertex है, उसका opposite side का है BC है, उसका midpoint का है D तो segment joining the vertex and midpoint of the opposite side is called median of the triangle यहाँ है, हम एक median draw किया है, so vertex B से लेके AC का midpoint join करने के बाद, दूसरी median मिल सकते है vertex C से AB का midpoint join करने के बाद, दूसरी median हमनों को मिल सकते है तो मैंने एक median आपे draw करके दिखा है so here seg AD is a median on this base BC, okay so now question number third, draw an obtuse angle STV draw its median and show the central so suppose this is a rough figure, STV is a obtuse angle so obtuse angle में क्या होता है, एक angle क्या होता है, more than 90 होता है तो मैंने 110 degree का एक angle draw किया है, ये दो एंगल क्या होता है, एक क्या होता है obtuse angle triangle में एक angle क्या होता है, more than 90 होता है तो हम लोग क्या median draw करना है, suppose यहाँ पर A is the midpoint of TV तो and suppose B is the midpoint of SV and C is the midpoint of ST तो हम लोग क्या करना होता है, S and A join करना पड़ेगा, तो T and B join कर दो, V and C join करना है एक है, रफ फिगर है, ये है रफ फिगर, अभी हम क्या करते है, उसको fair figure draw करते, so first construct triangle draw, obtuse angle triangle, तो पहले हम क्या करते है, obtuse angle triangle, ट्राइंगल ट्राइंगल करते, तो हम लोग ने क्या किया, first obtuse angle triangle, STV draw किया, अभी हम लोग को क्या find करना है, find the midpoint of seg TV, midpoint of seg ST and midpoint of seg SV, तो midpoint कैसे find करते हैं, वो पहले दिखते हैं, so compass लेने, हम क्या करना है, seg TV को basic करना है, seg TV को क्या करना है, बाइसेक करना है, तो basic करते हैं, first ये point T पे रखते हैं, compass का point, distance कितना है, more than half, कितना लेना है, more than half, suppose midpoint half कितना हो सकते हैं, इतना हो सकते हैं, तो हम लोग क्या करना है, distance more than half लेना है, तो arc, make arc upper side as well as lower side, next, अभी compass का point V पे रख दो, ये पहले वाले arc को क्या करना है, कट करना है, कट कर दिया, अभी कट करने के बाद, ये जो point मिल रहा है, वो क्या करना है, join करना है, see, ये जो point मिल रहा है, वो क्या है, TV का midpoint, suppose हम पॉइंट A लेते, so A is a midpoint of TV, अभी हम लोग को क्या पाइन करना है, S V का midpoint फाइन करना है, तो compass लो, एक पॉइंट V पे रख दो, pointed point compass का V पे रख दिया, distance more than haply है, bicycle करने के बाद, वो ऐसा bicycle आ सकते है, A set, तो क्या A set एक bicycle कर दो, A set कर दो, अभी compass का point S पे रख दो, पहले वाले R को cut कर दो, यह देख रख कर दिया, यह दुसरे वाले R को cut कर दो, cut हो गया, अभी A point, intersecting point, और A intersecting point क्या करना है, join करना है, यह join करने की बाद, A जो point मिर रहे है, यहाँ पे, वो point क्या है, S B का midpoint है, उसको मिर रहे है, B दे रहे है, अभी हम लोग को क्या करना है, S T को basic करना है, तो T पे point रख दिया, distance more than हाप लिया, A साइट एक R करें, A साइट एक R को, अभी point S पे रख दो, यह पहले वाले R को cut कर दो, यह दुसरे वाले R को cut कर दो, cut हो गया, A point और A point क्या करना है, join करना है, तो क्या मिल गए हम लोग को, S T का midpoint, यह point को नाम क्या दे रहे हम लोग, C दे रहे, अभी क्या करना है हम लोग को, S A join करना है, T B join करना है, and V C join करना है, तो C here, point S A join करने के बाद क्या मिला है, median S A, point T and B join करने के बाद, median T B, and median V, C note that medians are concurrent medians are concurrent and their point of concurrence is called centroid point of concurrence is called centroid so our question is that draw an obtuse angle triangle STV draw its medians STV draw again median draw again show the centroid see the point concurrence is called centroid and is denoted by point G point denoted by G and centroid divides centroid, this centroid divides each median centroid divides each median in the ratio 2 is to 1 so ratio 2 is to 1 okay centroid divides each median in the ratio 2 is to 1 understood question number 5 draw right angle triangle XYZ draw its median and show their point of concurrence by G by G so first what do we need to do first we need to do rough figure draw we need to do midpoint fair figure find find so this is the midpoint and midpoint join एक चांगल ट्रैंगल ट्रैंगल लूब करते हैं यहां प्राइंगल उने चेहां और यहां तरोड़्स गाक्ति कोंके करतें मतल्य पस्तियांगल कीशिक के और फिर्स और करों तो यह होगा है triangle right angle triangle x y z अब हम लोग को क्या पाहिन करना है find the midpoint of y z midpoint of x y midpoint of side x z तो with help of compass put compass on point y take distance more than half एक upper side प्र आर्क रोग किजिए एक lower side lower side next अभी point z पी रख दो पहले वाले आर्क को cut कर दो नीचे वाले आर्क को cut कर दो cut करने के बाद चाहापे जो intersecting हो रहे a point और a point joint कर दो तो यह है point midpoint of side y z अभी क्या करते हैं midpoint of side y find करते हैं compass लो compass का point y पे रख दो distance more than half है तो एस साइट एक arc ड्रॉ कर दो एस साइट एक arc ड्रॉ कर दो अभी किसका find कर रहे हैं midpoint x y तो y पे रख दिया अभी x पे रख दो arc को cut कर दो arc को भी cut कर दो अभी a point intersecting point और a intersecting point क्या करना है join करना है तो a मिल गए हम लोग को x y का midpoint okay x y का midpoint है इसको नाम देते हैं हम लोग c याप Ši याप हम लोग ने c दिया irop figure में तो याप ए भी c देते हैं अभी क्या करना है हम लोग को y z को byseak करना है तो compass जेड़ पे रख दू distance more than half a-cetic arc ड्रॉआ कर दू a-cetic arc ड्रॉआ कर दू अभी point कहाँ पे रखना है एक जेड़ को बाईसे कर रहे हम लगतो अभी x पे रखते पहले वाले arc को cut करते cut हो गया आपे इसको cut करते cut हो गया तो a हो गया यहाँ पे मिल गए हम लोग को x-z का midpoint उसको नाम क्या दिया हम लोग ने b और एक याल रखना है तीनो side का bisect draw करने के बाद यह right angle triangle है तो कापे में मिलते hypotenuse पे यह पे दो गए x-z is hypotenuse वो hypotenuse पे क्या होते तीनो side का bisector या पे concurrence point मिल गए हमको bisector का concurrence point किस्का find करना है median का median हम लोग को draw करना है तो क्या करना है median median x-z draw करना है median z-z draw करना है median y-b draw करना है तो x-z cod z-z join and y-b Midians are concurrence concurrence मिन वो एक ही point में क्या होते हैं? Intercept होते हैं, उसको क्या होते है? Conquerence. So, the medians are Conquerence and their Point of Conquerence Point of Conquerence Denoted by G Denoted by G, see here Draw its median and show their Point of Conquerence by G. This is the Point of Conquerence and it's denoted by Point G and The Centroid, this Point is also called Centroid Centroid G This Centroid divides each median in ratio 2 is to 1 G1 के double क्या है? XG XG, किसके double है? G1 के, तो ये Point 2 ratio तो ये कितना है? 1 है Understood? Thank you